हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। Welcome back to Job University. मैं हूं प्रकाश। आज सत्ताईस March है, यानी कि RBI assistant prelims की आज सेकंड डे है। Shift वन की एग्जाम ओवर हो चुकी है। तो आइए देखते हैं किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे गए थे, पेपर का लेवल क्या था और गुड अटेम्प्ट क्या रहेगा। सबसे पहले क्वांट्स की बात करते हैं। क्वांट्स का लेवल ईजी था। सिंप्लीफिकेशन के फिफ्टीन क्वेश्चंस पूछे गए थे, काफी ईजी क्वेश्चंस थे। मिसिंग नंबर सीरीज से फाइव क्वेश्चंस पूछे गए थे। एक टेबलर डी आई पूछा गया था जिससे फाइव क्वेश्चंस पूछे गए थे। अरिथमेटिक से टेन क्वेश्चंस पूछे गए थे। अरिथमेटिक में simple interest, compound interest, then partnership, mensuration, profit and loss, time and work, train, boat, इन सब टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे गए थे। मैक्सिमम कैंडिडेट्स ने थर्टी प्लस अटेम्प्ट किया है। इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश का लेवल भी ईजी था। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पूछा गया था, एक स्टोरी बेस्ड। इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश का लेवल भी काफी ईजी था। एक इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश का लेवल भी ईजी था। एक रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पूछा गया था, स्टोरी बेस्ड पैसेज दिया गया था, उससे एट क्वेश्चंस पूछे गए थे। एक दो क्वेश्चन वोकैबुलरी से भी पूछे गए थे। क्लोज टेस्ट के सेवन क्वेश्चन पूछे गए थे। रीअरेंजमेंट ऑफ सेंटेंसेस से फाइव क्वेश्चंस पूछे गए थे। Then word replacement के फाइव क्वेश्चंस पूछे गए थे। एरर डिटेक्शन के फाइव क्वेश्चन पूछे गए थे। मैक्सिमम कैंडिडेट्स ने इंग्लिश में ट्वेंटी फाइव प्लस अटेम्प्ट किया है। रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग का लेवल भी इजी था। सर्कुलर सीटिंग अरेंजमेंट से फाइव क्वेश्चंस पूछे गए थे। फ्लोर बेस्ड पजल एक पूछा गया था, फाइव क्वेश्चंस उससे पूछे गए थे। मंथ बेस्ड पजल से फाइव क्वेश्चंस पूछे गए थे। सिलॉक्स से फोर क्वेश्चंस पूछे गए थे। फिर डायरेक्शन के तीन क्वेश्चंस पूछे गए थे। मिक्स सीरीज से फाइव क्वेश्चंस पूछे गए थे। चाइनीज कोडिंग से फाइव क्वेश्चंस पूछा गया था। और उसके बाद एक एक नम, एक एक नंबर के क्वेश्चंस कुछ पूछे गए थे, दो तीन। जैसे एक क्वेश्चन पूछा गया था नंबर पेयर वाला, एक क्वेश्चन पूछा गया था मीनिंगफुल वर्ड के बनाना था, और एक और क्वेश्चन था जिसमें अनचेंज्ड नंबर आपको बताना था। और मैक्सिमम कैंडिडेट्स ने रीजनिंग में भी थर्टी प्लस अटेम्प्ट किए हैं। तो अगर ओवरऑल पेपर की बात करें तो पेपर का लेवल ईजी था। अगर आपने सत्तासी, अठासी प्लस अटेम्प्ट किया है तो ये गुड अटेम्प्ट माना जाएगा। तो अगर आपने आज यानी कि फर्स्ट शिफ्ट में अगर आपने एग्जाम दिया है RBI assistant का, असिस्टेंट प्रीलिम्स की, तो आप कमेंट करके बताना कि आपने सेक्शन वाइज कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हैं एंड आपको पेपर का लेवल कैसा लगा।
अगर आप बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो और स्ट्रक्चर्ड वे में अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हो ताकि मैक्सिमम एक या दो अटेम्प्ट में ही आपका सिलेक्शन हो जाए, तो आप अनअकैडमी की Bank Exams की सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। देखिए, इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आपको इसकी डायरेक्ट लिंक मिल जाएगी। दो अलग अलग प्लान्स हैं, एक है प्लस, दूसरा है आइकॉनिक। प्लस बेसिक प्लान है, इसमें आपको इंडिया के जो बेस्ट एजुकेटर्स हैं उनसे पढ़ने का मौका मिलता है, इंटरेक्टिव लाइव क्लासेस मिलते हैं, यानी कि लाइव क्लासेस के दौरान आपकी जो भी डाउट रहती है, जो भी क्वेरीज रहती है वो सॉल्व किया जाता है, आंसर किया जाता है। स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज आपको मिलते हैं जो कि एग्जाम में आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट करता है। स्टडी के लिए फ्री पीडीएफ्स वगैरह मिलती है। फिर रेगुलरली यहाँ लाइव टेस्ट होते रहते हैं एंड क्विजेस होते रहते हैं ताकि आपकी परफॉर्मेंस और बेटर है एग्जाम में। लेकिन अगर आप आइकॉनिक वाला जो प्लान है ये अगर आप लेते हो तो इसमें आपको फायदा ये होता है कि प्लस वाले जो बेनिफिट्स है वो सब आपको मिलेंगे। इसके अलावा आपको प्रायोरिटी डाउट सॉल्विंग मिलती है। इसका मतलब ये हुआ कि कभी भी आपको कोई भी, अगर सपोज कि आप कोई कोर्स देख रहे हो या फिर कोई वीडियो अगर आप देख रहे हो और आपको कोई भी कंफ्यूजन होता है, कोई क्वेरी होती है, तो आप कभी भी क्वेश्चन पूछ सकते हो एंड तुरंत आपको उसका आंसर किया जाएगा। इस, इसके अलावा आपको लाइव क्लासेस में प्रायोरिटी मिलती है। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे लाइव क्लासेस जब चल रही होती है उस समय अगर आपकी कोई भी डाउट रहती है तो उसे पहले आपको प्रायोरिटी देकर आपके क्वेश्चन को आंसर किया जाएगा।
अगर आप कोई भी प्लान लेना चाहते हो प्लस या iconic, job two zero two two code use करके आप एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट ले सकते हो। देखिए अभी लगातार बैंक एग्जाम्स होने वाले हैं और अनअकैडमी के जो सब्सक्रिप्शन है इसमें भी प्राइस हाइक होने वाला है, तो अगर आप कोर्सेज परचेज करना चाहते हो तो आप जल्द से जल्द सब्सक्रिप्शन प्लान्स ले सकते हो।